नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, बिहार एसएससी की इससे पहले 2014 में वैकेंसी आई थी और एग्जाम में धांधली होने के कारण एग्जाम कैंसिल हो गया था। फिर एग्जाम 2017 में हुआ था, दो दिन एग्जाम हुआ था, 29 जनवरी 2017 को हुआ था और एक हुआ था 5 फरवरी 2017 को। तो 29 जनवरी 2017 को जो पेपर हुआ था उसका सॉल्यूशन करा चुका हूँ, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और 5 फरवरी 2017 को जो एग्जाम पेपर हुआ था उसका सॉल्यूशन करते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के प्रथम भारतीय गवर्नर थे, तो इसका करेक्ट आंसर है सी डी देशमुख थे। प्रथम आरबीआई का प्रथम गवर्नर कौन थे? सी डी देशमुख थे। दोस्तों किसी भी कंपटीशन की तैयारी करने का बेहतरीन तरीका ये होता है कि जब भी आप पढ़ें या तो आप सेट प्रैक्टिस करें तो आपके सामने जो भी क्वेश्चन आए तो उससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में बार बार पूछा जाता है उसको सभी को एक साथ रिवीजन कर लेना चाहिए। जैसे जो ज़रूरत है, जो मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि पूछा जाएगा, पूछे जाने का हंड्रेड परसेंट संभावना है। जैसे आरबीआई का प्रथम गवर्नर पूछा है सी डी देशमुख, तो आरबीआई का वर्तमान गवर्नर कौन है अभी? तो शक्तिकांत दास। ये करंट अफेयर की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आरबीआई की स्थापना कब हुआ था? तो एक अप्रैल 1935 को हुआ था। आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? उन्नीस सौ उनचास में हुआ था। अच्छा, केंद्रीय बैंक, भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? तो आरबीआई है। ये का सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सारे क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखना है, बैंकों का बैंक किसे कहा जाता है? तो आरबीआई को ही कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रुपये का चिन्ह जो डिजाइन है करने वाला, जो रुपये का चिन्ह था, ये वाला चिन्ह जो है ये किसने दिया? तो ये रुपये का चिन्ह दिया था आईआईटी बॉम्बे का वो छात्र था। कभी आपसे पूछा जाए कि वो कौन दिया, वो नाम क्या था उसका, तो उदय कुमार दिया था, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बैंक नोट प्रेस कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये देवास में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य जनसंख्या की दृष्टि से चार बड़े राज्यों में नहीं है? तो देखिए जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? यूपी। उससे उसके बाद कौन सा है? उसके बाद आ जाता है आपका महाराष्ट्र, ठीक है। उसके बाद आता है आपका बिहार, उसके बाद आता है पश्चिम बंगाल, ठीक है, पश्चिम बंगाल। तो इसमें कौन सा चार बड़े में नहीं आएगा? तमिलनाडु नहीं आएगा। तो ध्यान रखना है, सबसे बड़ा जनसंख्या की दृष्टि से बिहार। अच्छा, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो वो है सिक्किम, ये ध्यान रखना है, ठीक है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? राजस्थान। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन सा है? गोवा। ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसका प्रति वर्ग किलोमीटर जनसंख्या घनत्व अधिक है? तो जनसंख्या घनत्व किसका अधिक है? बिहार का है, ठीक है। देखिए किस टाइप के क्वेश्चन है तो वो टाइप को पकड़ना पड़ता है, वो पैटर्न है वो, तो वही पैटर्न पे आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन टकराता है। जैसे जनसंख्या घनत्व वाला पूछा, सबसे अधिक जनसंख्या कौन है, सबसे अधिक साक्षरता वाला राज्य कौन सा है, तो केरल है, ये ध्यान रखना है। तो इसी पैटर्न के आधार पर मैं आपको इसी चैनल पर तैयारी करवाऊंगा, तो आप इस चैनल से जुड़े रहें। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में सुपर कंप्यूटर जो विकसित किया गया उसका नाम क्या था? तो ये परम 8000 था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में फोर जी सेवा की शुरुआत कब की गई? तो फोर जी सेवा की शुरुआत की गई थी 2012 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छा एक क्वेश्चन अगर ये पूछा जाए आपसे कि भारत में इंटरनेट की शुरुआत कब हुआ था, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जो कि पूछा गया है। तो भारत में इंटरनेट की शुरुआत उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा ब्रिटेन का शेयर मूल्य सूचकांक है? तो ये है F T S E hundred. Next question है किसे महामना कहा जाता है? तो मदन मोहन मालवीय को महामना कहा जाता है। देखिए मदन मोहन मालवीय से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि पूछा जाता है, एक तो ये हो गया महामना किसे कहा जाता है, और एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने किया? तो मदन मोहन मालवीय मालवीय ने ही किया, ठीक है। और मदन मोहन मालवीय को भारत रत्न मिला है, ये भी ध्यान रखना है 2014 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है सर्वप्रथम भारतीय अभिनेत्री थी, यानी कि भारत की पहली अभिनेत्री कौन है? देविका रानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कार्बन कर घोषित करने वाला प्रथम देश कौन सा है? तो ये है स्वीडन, ये ध्यान रखना है स्वीडन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कीवी चिड़िया कहाँ पाई जाती है? तो न्यूजीलैंड की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्राजील की मुद्रा क्या है? तो ब्राजील की मुद्रा है रियाल, ठीक है। ब्राजील की राजधानी कहाँ है? ब्राजीलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अभी आपको प्रीवियस क्वेश्चन करा रहा हूँ, प्रीवियस क्वेश्चन के साथ अब जितने भी मार्केट में जो प्रैक्टिस सेट आएगा, मॉडल सेट आएगा, सबका शानदार डिस्कशन मैं इसी चैनल पे कराऊंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि महलों का शहर किसे कहा जाता है? तो कोलकाता को महलों का शहर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसको अच्छे समय का राजा कहा जाता है? तो अच्छे समय का राजा कहा जाता है विजय माल्या को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डैश मुंबई की प्रथम परखनली शिशु थी और 2016 में इन्होंने एक शिशु को जन्म दिया था। तो इसका करेक्ट आंसर है हर्षा। हर्षा जो थी वो मुंबई की प्रथम परखनली शिशु थी और 2016 में इन्होंने एक शिशु को जन्म दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंडियन एयरलाइंस की प्रथम महिला पायलट कौन थी? तो ये दुर्बा बनर्जी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डैश बैंक ने अपने कर्मचारियों को घर से बैंक के सर्वर सर्वर्स अधि अभिगम पहुंच प्राप्त करने की इजाज़त दी है, तो ये दिया है एसबीआई ने दिया, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यह लेखक या लेखिका का जन्म बिहार में हुआ, तो बिहार में किसका? ये फणीश्वर नाथ रेणु जो है, इनका जन्म बिहार में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यह हिंदी साहित्य के लिए एक प्रसिद्ध आलोचक थे, तो ये नामवर सिंह थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पद्मावत के लेखक थे, तो पद्मावत के लेखक कौन थे? तो इसका करेक्ट आंसर है ये थे मलिक मोहम्मद जायसी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है गेम्स ऑफ थ्रोन्स के लेखक डैश हैं, तो गेम्स ऑफ थ्रोन्स के लेखक हैं जॉर्ज मार्टिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंडिया आफ्टर गांधी के लेखक कौन है? तो ये हैं रामचंद्र गुहा। ठीक है, इंडिया आफ्टर गांधी के लेखक है रामचंद्र गुहा। अच्छा, इसी तरह एक क्वेश्चन पूछा जाता है, फ्रंटियर गांधी किसे कहा जाता है? तो फ्रंटियर गांधी या तो सीमांत गांधी, ये खान अब्दुल गफ्फार खान को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसका जेल का कमरा एक पर्यटक स्थल है? तो इसका करेक्ट आंसर है बी डी सावरकर, है ना, वीर सावरकर। देखिए वीर सावरकर से एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि अभिनव भारत के संस्थापक कौन थे? तो बी डी सावरकर ही थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ईमेल के लिए एट द रेट चिन्ह किसने चुना था? तो टॉमलिंसन ने चुना था। ठीक है, अगर पूछे कि ईमेल का आविष्कारक कौन है तो टॉमलिंसन ही है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अमर्त्य सेन को इसके लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया, तो अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला है अमर्त्य सेन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छऊ बिहार के अतिरिक्त इस राज्य का भी लोक नृत्य है, तो छऊ बिहार के अतिरिक्त पश्चिम बंगाल का लोक नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिस्मिल्ला खां, उस्ताद बिस्मिल्ला खां किस वाद्य यंत्र को बजाने के लिए प्रसिद्ध थे? तो ये शहनाई वादक थे। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उस्ताद बिस्मिल्ला खां हर बार एग्जाम में पूछा जाता है, ये ध्यान रखना है, क्योंकि इनका जन्म जो है ना बिहार के बक्सर के डुमराव में हुआ था उस्ताद बिस्मिल्ला खां का जन्म, जो कि शहनाई वादक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गायन शैली यानी कि डैश गायन शैली नवाब वाजिद अली शाह के दरबार से शुरू हुई थी, तो क्या शुरू हुआ था? ये ठुमरी जो है गायन शैली, ये नवाब वाजिद अली शाह के दरबार से शुरू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वराज पार्टी की स्थापना किसने की? तो इसका करेक्ट आंसर है मोतीलाल नेहरू ने किया था। ठीक है, देखिए स्वराज पार्टी की स्थापना मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास दोनों ने मिलकर किया। अगर मोतीलाल नेहरू ऑप्शन में नहीं हो तो चितरंजन दास टिक कर देना अगर हो तो। और कब हुआ था? तो 1923 में स्वराज पार्टी की स्थापना हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यह लेखक या लेखिका अब अंग्रेजी के बजाय इटालियन में लिखती है, तो ये कौन है? तो ये झुम्पा लाहिड़ी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आत्मकथा the test of my life किसकी है? ये है युवराज सिंह की। The test of my life, मतलब टेस्ट वो क्रिकेट वाला नहीं, वो टेस्ट क्या है ना, उनको जब कैंसर हुआ था तो उनके जीवन का टेस्ट हुआ था, वो इसी नाम से लिखे the test of my life Yuvraj Singh की आत्मकथा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस राज्य के मध्य से नहीं गुजरती है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर है बिहार से कर्क रेखा नहीं गुजरती है। अब देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो आठ राज्यों से होकर गुजरती है। कौन कौन राज्यों से होकर गुजरती है? तो देखिए मिजोरम से गुजरती है, त्रिपुरा से, पश्चिम बंगाल से, उसके बाद राजस्थान से, गुजरात से, मध्य प्रदेश से, छत्तीसगढ़ से और झारखंड से। इसे याद कैसे रखना है? मित्र पर गमछा झार, ठीक है, आठ राज्य हो गया। देखिए मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, राजस्थान चार हो गया, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और झारखंड। मित्र पर गमछा झार, ये इन राज्यों से होकर कर्क रेखा गुजरती है। अब देखिए इसमें कोई भी क्वेश्चन पूछेगा ऑप्शन में अगर बिहार के जगह कुछ भी दे दिया तो आपको जैसे बिहार के जगह आपको तमिलनाडु दे दिया या तो केरल दे दिया तो आपको आप छांट सकते हैं, क्योंकि आपको अगर इससे याद रखना है कि इतने आठ राज्यों से होकर गुजरती थी। इसमें देख रहे हैं बिहार कहीं नहीं है ना, मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, राजस्थान, गमछा झार, यानी कि गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्रह्मपुत्र नदी बांग्लादेश में क्या कहलाती है? तो ये जमुना के नाम से जाना जाता है बांग्लादेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान का कौन सा भाग राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख करता है? तो भाग चार में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत दिया हुआ है, ठीक है। और किस अनुच्छेद में? तो अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत है। अच्छा, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत किस देश से लिया गया? तो आयरलैंड से लिया गया, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची में भाषाओं का उल्लेख है? तो आठवीं अनुसूची का, आठवीं अनुसूची में भाषाओं का उल्लेख है। आठवीं अनुसूची में किस, कितने भाषाओं का उल्लेख है? तो बाईस भाषाओं का उल्लेख है। मूल संविधान में चौदह भाषा था, फिर आठ भाषा बाद में जोड़ा गया है, ठीक है। आपको पिछले वीडियो में मैं डिटेल्स में बताया हूँ। और जो आठ भाषा जोड़ा गया है ना, उससे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको ध्यान रखना है कि आठ भाषा में जो बाद में जोड़ा गया, उन्नीस सौ सड़सठ में जो है वो सिंधी को जोड़ा गया था। इसे ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो पूछा गया है बिहार एसएससी सीजीएल में भी और एनटीपीसी में भी, इसको याद रखना है। सिंधी सड़सठ, सिंधी सड़सठ। और उन्नीस सौ बिरानवे में तीन भाषाओं को जोड़ा गया, ये नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी, इसे याद रखना है, नमक, ठीक है। और दो हज़ार तीन में जोड़ा गया है चार भाषाओं को, बोडो, डोंगरी, मैथिली और संथाली, ठीक है। तो देखिए आठ हो गया, एक और तीन यहाँ चार और चार आठ। सिंधी उन्नीस सौ सड़सठ में सिंधी, सड़सठ सिंधी, बिरानवे में नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी यानी नमक याद रखना है। दो हज़ार तीन में बोडो, डोंगरी, मैथिली, संथाली। नेक्स्ट क्वेश्चन है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कितने वर्ष तक राष्ट्रपति रहे? तो ये 12 वर्ष तक राष्ट्रपति रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में राष्ट्रपति चुनाव पद्धति का स्रोत किस देश से लिया गया? तो ये भी आयरलैंड से ही लिया गया है। आयरलैंड से राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत भी आयरलैंड से लिया गया था। और लोकसभा के कितने सदस्य राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत होते हैं? तो दो सदस्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने सरकार को 1950 में सर्वोदय योजना प्रस्तुत की? तो ये प्रस्तुत किए थे जयप्रकाश नारायण। जयप्रकाश नारायण से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, ध्यान रखना है। सर्वोदय योजना एक हो गया, ठीक है। संपूर्ण क्रांति का नारा किसने दिया? तो जयप्रकाश नारायण ने दिया। लोकनायक किसे कहा जाता है? तो जयप्रकाश नारायण को कहा जाता है। देखिए लोकनायक है और एक इसी तरह लोकमान्य, तो ध्यान रखना है कंफ्यूजन ना हो, इसलिए दोनों को साथ हमेशा पढ़ना चाहिए। लोकमान्य कहा जाता है बाल गंगाधर तिलक को, उसे रिलेट ऐसे कर लीजिए जैसे देखिए मान्य यानी कि किसी को मान सम्मान देते हैं, तिलक लगा कर देते हैं, यानी कि लोकमान्य जब आएगा तो बाल गंगाधर तिलक और लोकनायक हो गया जयप्रकाश नारायण। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन भारत के साथ सबसे कम स्थलीय सीमा साझा करता है? तो म्यांमार जो है भारत के साथ सबसे कम स्थलीय सीमा साझा करता है, ठीक है। और अगर पूछे आपसे कि भारत के साथ सबसे अधिक स्थलीय सीमा कौन साझा करता है, तो ये बांग्लादेश करता है, ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेलवे आधिकारिक संरचना के लिए इस समय विदेशी प्रत्यक्ष निवेश की सीमा है, तो ये है हंड्रेड परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि किसी देश के व्यक्तियों की आय विषमता ज्ञात करती है, यह मतलब कौन करती है, ठीक है, तो ये करता है लोरेंज वक्र। इसका करेक्ट आंसर हो गया लोरेंज वक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय राजमार्ग योजना कब शुरू की गई है? तो ये किया गया था उन्नीस सौ पंचानवे में, ठीक है। राष्ट्रीय राजमार्ग योजना कब शुरू हुई? उन्नीस सौ पंचानवे में। अच्छा, उन्नीस सौ पंचानवे से एक और चीज़ याद है, भारत में इंटरनेट की शुरुआत कब हुई? तो उन्नीस सौ पंचानवे में ही हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पीली क्रांति का संबंध किससे है? तो ये है तिलहन उत्पादन से, तिलहन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में उत्पाद की गई कितने प्रतिशत कॉफ़ी निर्यात की जाती है? तो सत्तर परसेंट जो कि निर्यात किया जाता है। सबसे ज़्यादा कॉफ़ी कहाँ होता है, किस राज्य में? कर्नाटक में। और सबसे ज़्यादा कॉफ़ी किस देश में होता है? तो ब्राज़ील में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दुर्गापुर इस्पात कारखाना किसकी सहायता से स्थापित किया गया? तो ये ब्रिटेन की सहायता से स्थापना किया गया, ब्रिटेन यानी इंग्लैंड की सहायता से, ठीक है। देखिए तीन महत्वपूर्ण है इस्पात कारखाना जो आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे दुर्गापुर पूछा तो ये ब्रिटेन के सहयोग से हो गया। अगर आपसे पूछे कि भिलाई इस्पात कारखाना किसके, तो रूस से। और एक है राउरकेला, राउरकेला इस्पात संयंत्र किसके सहयोग से स्थापित किया गया? तो जर्मनी के सहयोग से, ठीक है। तो इसे याद कैसे रखना है, देखिए दुर्गापुर ब्रिटेन यानी इसे याद रखिए द्रविड़, द्रविड़ यानी दुर्गापुर ब्रिटेन के सहयोग से, ठीक है। भिलाई रूस से, यानी भीरू, इसे भीरू याद रखिए, भीरू यानी भिलाई इस्पात कारखाना रूस के सहयोग से। और एक याद रखिए राज, राज यानी राउरकेला जर्मनी के सहयोग से। और एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि जो इस तीनों इस्पात कारखाना है, या तो सिंगल में पूछ देगा कभी कि दुर्गापुर इस्पात कारखाना जो है किस पंचवर्षीय योजना के तहत स्थापित हुआ, तो दूसरी पंचवर्षीय योजना के तहत स्थापित हुआ था, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस वर्ष के बजट में जीएसटी का पहली बार जिक्र किया गया था? तो पहली बार जो जिक्र हुआ था वो 2006-7 में हुआ था। अच्छा, जीएसटी कब लागू हुआ, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 1 जुलाई 2017 को। नीति आयोग कब स्थापित हुआ? 1 जनवरी 2015 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीयकरण से पहले भारतीय स्टेट बैंक का नाम क्या था? तो इसका नाम था Imperial Bank of India. Next question है कि हम इस पंचवर्षीय योजना के मध्य में हैं, तो इसका करेक्ट आंसर है बारहवीं पंचवर्षीय योजना के मध्य में। जब ये एग्जाम हुआ था उस समय की बात है, है ना, कि बारहवीं पंचवर्षीय योजना के मध्य में थे, लेकिन अब पंचवर्षीय योजना समाप्त हो गया है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एंजाइम, देखिए जी के जी एस का पूरा क्वेश्चन 50 तक समाप्त हो गया है। अब यहाँ से साइंस और मैथ का क्वेश्चन स्टार्ट होता है। साइंस 25 रहेगा और 25 मैथ का क्वेश्चन रहेगा, फिर 50 क्वेश्चन रीजनिंग का रहेगा। तो साइंस का क्वेश्चन स्टार्ट होता है कि एंजाइम मूलतः क्या होते हैं, तो एंजाइम मूलतः प्रोटीन होता है, ठीक है दोस्तों। जीके जीएस का सॉल्यूशन करवा दिया हूँ और साइंस, मैथ और रीजनिंग का डिटेल, साइंस का भी आपको आंसर बता देता हूँ, बाकी मैथ रीजनिंग का डिटेल सॉल्यूशन आपको मैं अलग वीडियो में बताऊंगा, हालांकि आपको दिखा दूंगा कैसा कैसा क्वेश्चन पूछा गया है। निकट दृष्टि दोष के रोगी को इसके निवारण से, निवारण के लिए क्या चाहिए होता है, मतलब उसको ठीक करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, तो अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। अच्छा, अगर पूछे कि दूरदृष्टि दोष को ठीक करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, तो उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। देखिए इसे कभी आप इसमें इन दोनों में कंफ्यूजन ना हो या तो आप कभी भूले नहीं, तो इसलिए इसको इस प्रकार से याद करिए। देखिए निकट दृष्टि दोष है और एक होता है दूर दृष्टि दोष, ठीक है। देखिए दूर में दो शब्द है और निकट में तीन शब्द है, तो तीन लेटर है, ठीक है। तीन लेटर वाले को ठीक करने के लिए चार लेटर वाले को प्रयोग करेंगे। देखिए निकट में तीन है, चार लेटर यानी अवतल लेंस का प्रयोग करेंगे। दूर में दो लेटर है, दो लेटर वाले को यानी दूरदृष्टि को ठीक करने के लिए तीन लेटर वाले को यूज करेंगे, उत्तल लेंस का प्रयोग करेंगे, ऐसे याद रख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सापेक्ष आर्द्रता किसके द्वारा नापी जाती है, तो इसका करेक्ट आंसर है हाइग्रोमीटर, ठीक है। देखिए इसी तरह है एक हाइड्रोमीटर, ठीक है। जो हाइड्रोमीटर से क्या मापा जाता है, तो सापेक्षिक आर्द्रता जो है कि द्रव का घनत्व मापा जाता है। तो इसे कंफ्यूजन ना हो कभी और याद रहे हमेशा, इसको कैसे याद करना है। देखिए घनत्व जब आएगा ना कि सापेक्षिक घनत्व किससे मापा जाता है, तो घनत्व का इंग्लिश क्या होता है, डेंसिटी। तो डेंसिटी यानी डी, ठीक है। तो डी किसमें आ रहा है, ये देखिए हाइड्रो, डी आ रहा है नहीं हाइड्रोमीटर। तो डेंसिटी के बारे में जब भी पूछेगा तो हाइड्रोमीटर होगा, ठीक है, ये कंफर्म हो गया। और सापेक्ष आर्द्रता पूछे तो हाइग्रोमीटर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रकार का तरंगदैर्ध्य सबसे कम होता है? तो बैगनी का तरंगदैर्ध्य सबसे कम होता है। सबसे अधिक तरंगदैर्ध्य किसका होता है? तो लाल रंग का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्य का मात्रक क्या है? तो कार्य का मात्रक क्या है? तो जूल है ना, इसका करेक्ट आंसर है जूल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? तो ये दूरी का मात्रक है, ठीक है। प्रकाश वर्ष क्या है? दूरी का मात्रक है। अच्छा, दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई क्या है? तो वो है पार्सेक, ये ध्यान रखना, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। दूरी मापने की सबसे बड़ी जो इकाई है वो है पार्सेक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन से विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है? तो ध्वनि जो है विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है। ध्वनि क्या है? ध्वनि धैर्य, ध्वनि धैर्य यानी ध्वनि अनुदैर्ध्य तरंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्लांक नियतांक का मान जूल्स सेकेंड में कितना होगा? तो ये छः दशमलव छः तीन गुना दस के पावर माइनस चौंतीस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हल्दी पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? तो ये तना से प्राप्त होता है। देखिए एक है हल्दी आपसे पूछे या तो पूछे अदरक, तो वो भी तना से, और आलू वो भी तना है, और प्याज वो भी तना है। याद कैसे रखना है? हद कर दी आपने, हद यानी हल्दी, कर दी से अदरक, कर यानी अदरक, आपने आलू प्याज, ये सब क्या है? तना से प्राप्त होता है, तना हो ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्यूरी ताप निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ये चुंबकत्व से संबंधित है। क्यूरी ताप वो कहलाता है जिसमें क्या है, चुंबकत्व का गुण समाप्त हो जाता है, वो क्यूरी ताप कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति, यदि एक व्यक्ति एक समतल दर्पण की तरफ भी चाल से चलता है तो उसे दर्पण में अपना प्रतिबिंब किस चाल से अपनी ओर आता प्रतीत होगा? तो इसका करेक्ट आंसर है टू भी, यानी कि दो गुना प्रतीत होगा। ठीक है दोस्तों, इस सब का डिटेल सॉल्यूशन जो न्यूमेरिकल है या तो मैथ रीजनिंग है, इसका डिटेल सॉल्यूशन मैं अगले वीडियो में बताऊंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस ग्रह के वायुमंडल में प्रचुर मात्रा में एच टू होता है? तो ये शनि ग्रह के वायुमंडल में प्रचुर मात्रा में एच टू होता है। अच्छा, सबसे ज़्यादा अभी ग्रह किसका है, उपग्रह किसका मालूम? शनि का है। ठीक है, सबसे ज़्यादा है शनि का, जो कि 145 उपग्रह हो गया। ठीक है, और उसके बाद है बृहस्पति का पंचानवे उपग्रह है। नया अपडेट है 2023 का, ये मई या जून के आसपास का अपडेट है, ये ध्यान रखना है, सबसे लेटेस्ट अपडेट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी की सतह का कितने प्रतिशत सागरों से ढका है? तो 70% सागर से ढका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व का सबसे शुष्क स्थान कौन सा है? तो ये मैकमुर्डो है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक गर्म जलधारा है? तो गर्म जलधारा गल्फ स्ट्रीम जो है एक गर्म जलधारा है। कितने देश स्थल से चारों ओर से घिरे हुए हैं, यानी कि कितने देश जो हैं लैंडलॉक कंट्री है? तो ये चौवालीस देश है, फोर फोर, ठीक है। फोर फोर से एक चीज़ और आपको रिलेट करा देते हैं, याद रहेगा। एक तो हो गया लैंडलॉक जो स्थल रुद्ध देश जो है चौवालीस है। और देखिए जो नागरिक समान नागरिक संहिता जो है, जो सिविल कोड आया है, यूनिफॉर्म सिविल कोड, समान नागरिक संहिता जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, करंट अफेयर के दृष्टि से भी इंपॉर्टेंट है, तो किस अनुच्छेद में है? तो ये चार चार में है। देखिए समान अंक है ना, तो समान नागरिक संहिता किस अनुच्छेद में है? तो समान अंक वाला यानी चार चार चौवालीस, अनुच्छेद चौवालीस में है। और स्थलरुद्ध देश कितने हैं? चौवालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये मैथ का और मैथ का क्वेश्चन शुरू होता है, ये न्यूमेरिकल साइंस है, तो इसको बाद में देखते हैं। किस देश में सर्वाधिक समय क्षेत्र है? तो ये फ्रांस में सर्वाधिक समय क्षेत्र है। बिहार में कितने जिले हैं? तो अड़तीस जिले हैं, ठीक है। बिहार में कितने अनुमंडल हैं? एक सौ एक। और प्रमंडल कितने हैं? नौ। अनुमंडल को याद ऐसे रख लीजिए जैसे अनु, यानी कि किसी को अनुदान देते हैं तो एक सौ एक रुपये का अनुदान देते हैं, उस टाइप से याद कर लीजिए। अनुमंडल कितने? एक सौ एक। बिहार के किस तरफ के राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या है? तो पूर्वी क्षेत्र में सर्वाधिक जनसंख्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चिल्का झील कहाँ स्थित है? तो चिल्का झील कहाँ है मालूम? उड़ीसा में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ मैथ का है, ये <coughs> सॉरी दोस्तों मेरी तबीयत खराब है, फिर भी आपको मैं करा रहा हूँ। सुमात्रा द्वीप कहाँ है? तो इसका करेक्ट आंसर है हिंद महासागर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैथ का आता है, मैथ और रीजनिंग का मैं डिटेल सॉल्यूशन अगले वीडियो में करवा दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चलिए देख लीजिए कैसा कैसा क्वेश्चन पूछा गया है। NaCl में डैश आबंध होता है, तो ये आयनिक आबंध होता है सोडियम क्लोराइड में। सोडियम क्लोराइड क्या है? खाने वाला नमक जो होता है। क्वांटम संख्या कितने प्रकार का होता है? तो चार प्रकार का होता है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन पुरातत्वीय लकड़ी की आयु निर्धारण के लिए उपयोग किया जाता है? तो कार्बन चौदह का प्रयोग किया जाता है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा समीकरण चार्ल्स के नियम को प्रकट करता है? तो भी समानुपाती टी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किसमें छः गुना दस के पावर तेईस परमाणु नहीं है? तो इसमें नहीं है, पैंतीस दशमलव पाँच ग्राम क्लोरीन में नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एप्सम लवण किसका यौगिक है? तो मैग्नीशियम का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जर्मन सिल्वर में क्या होता है? तो कॉपर होता है ना, तांबा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संपर्क विधि किसके निर्माण में प्रयोग होती है? तो सल्फ्यूरिक अम्ल यानी H two S O four में होता है। भारी जल का रासायनिक नाम क्या है? तो ड्यूटेरियम ऑक्साइड है, option number two, deuterium oxide D two O.
मानव शरीर में कितने प्रकार की श्वेत रक्त कोशिकाएं हैं? तो पांच प्रकार की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किसमें लसिका उपस्थित होता है? तो संवहन ऊतक में लसिका उपस्थित होता है। पीलिया रोग में जो होता है रुधिर में निम्न में से किसकी मात्रा बढ़ जाती है? तो बिलीरुबिन की मात्रा बढ़ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सबसे बड़ी ग्रंथि है? तो मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सा है? यकृत। मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सा है? तो पीनियल ग्रंथि है, पीनियल ग्रंथि, ठीक है, जो कि मस्तिष्क में पाया जाता है, इसे भी ध्यान रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सबसे बड़ी ग्रंथि है यकृत और सबसे छोटी है पीनियल ग्रंथि जो कि मस्तिष्क में पाया जाता है। और निम्न में से कौन सेंग्यूवोरस है? तो मच्छर जो है एक सेंग्यूवोरस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सी ग्रंथि मास्टर ग्रंथि कहलाती है? तो पीयूष ग्रंथि जो है वो मास्टर ग्रंथि कहलाती है, या तो पिट्यूटरी ग्रंथि भी कहा जाता है, मस्तिष्क में पाया जाता है। विटामिन टेकोफेरोल कौन सा है? तो टेकोफेरोल विटामिन ए, ई का नाम टेकोफेरोल है। देखिए विटामिन का नाम आपसे पूछा जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कभी ए का पूछ देगा कि विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है, तो विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या है। तो देखिए सबको आप, आप आज आपको याद करवा देता हूँ। देखिए ए का नाम है, विटामिन ए का नाम है रेटिनॉल, बी का नाम है थायमिन, सी का नाम है एस्कॉर्बिक एसिड, डी का नाम है कैल्सीफेरोल और ई का नाम है टोकोफेरोल, ठीक है, और के का नाम है फिलोक्विनिन, ठीक है। इसे याद कैसे रखना है? देखिए इसको याद ऐसे रखना है, रथ पर एक टॉफी, ठीक है, पर को साइलेंट रखना है, ठीक है, पर को साइलेंट रखना है, रथ पर एक टॉफी, रथ यानी विटामिन, देखिए इधर सीरियल से ए बी सी डी और ई के, ये जो मुख्य विटामिन है यही है, ठीक है। तो ए बी सी डी हो गया, रथ, रथ पर एक ये हो गया। अब जैसे टेकोफेरोल के बारे में पूछा तो रथ पर एक टॉफी, रथ पर एक हो गया तो आपको मालूम हो जाएगा जब इसको याद कर लीजिएगा कि ये इसमें से कोई नहीं है, ठीक है, ए बी सी डी में से नहीं है, क्योंकि ये रेटिनॉल रथ एक यानी रेटिनॉल, थायमिन, एस्कॉर्बिक और कैल्सीफेरोल। और टॉफी यानी कि ई के, तो टॉफी यानी टोकोफेरोल किसका है? विटामिन ई का है। तो आंसर आप आसानी से टिक कर देंगे। तो रथ पर एक टॉफी यानी ए का नाम है रेटिनॉल, बी का नाम है थायमिन, सी का एस्कॉर्बिक एसिड और डी का कैल्सीफेरोल और विटामिन ई के, ई यानी टॉफी, टॉफी यानी टोकोफेरोल और के का फिलोक्विनिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से अपनी सामाजिक व्यवस्था के लिए कौन प्रसिद्ध है? तो मधुमक्खी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नायलॉन में इसके एक लकों के मध्य इस प्रकार का बंध होता है, तो कैसा होता है? एमाइड प्रकार का बंध होता है, ठीक है। तो दोस्तों अब यहाँ से मैथ रीजनिंग का जो भी क्वेश्चन शुरू होता है तो इसका हम आपको देख लीजिए, रीजनिंग का, रीजनिंग का पूरा पचास क्वेश्चन आएगा, तो आप देख लीजिए कैसा कैसा क्वेश्चन पूछा जा रहा है। बाकी मैं इसका डिटेल सॉल्यूशन मैं जल्दी वीडियो अपलोड कर दूंगा, आप इस चैनल पर बने रहें।
देख सकते हैं क्वेश्चन काफ़ी इजी ही रहता है और देख सकते हैं काफ़ी इजी क्वेश्चन रहता है। मैं और जो भी थोड़ा सा हार्ड भी क्वेश्चन रहेगा तो मैं उसको आप आसान तरीके से आपको बनाने का तरीका बता दूंगा, जो कि काफ़ी आसानी से बन जाएगा। इस तरह से क्वेश्चन नंबर 150 तक आपका रीजनिंग का क्वेश्चन है दोस्तों। और ये प्रीवियस क्वेश्चन बैंक भी मैं आपको पूरा मैथ रीजनिंग का भी करवा दूंगा और जितने भी अभी मॉडल सेट या प्रैक्टिस आएगा, जो सटीक प्रैक्टिस सेट है, जो कि बिहार के एग्जाम की दृष्टि से उस उस पब्लिकेशन का सबसे सटीक प्रैक्टिस होता है, जो कि डायरेक्ट उसका क्वेश्चन टकराता है, मैं वो प्रैक्टिस सेट मैं इस चैनल पे करवाऊंगा। तो आप इस चैनल से जुड़े रहें। जय हिंद दोस्तों।